नमस्कार मित्रों, आचार्य Vinod Bhardwaj Astro Tak के माध्यम से एक बहुत बड़ा अच्छा सा वीडियो लेके आए हैं, शकुन छात। अर्थात छींक जो है, निश्चित रूप से जब हमारे आसपास छींक की आवाज़ आती है तो हम उसको अशुभ मान लेते हैं। ले, लेकिन ऐसा हमारे शास्त्रों में उल्लेख नहीं, शकुन शास्त्रों में ऐसा उल्लेख नहीं है। कुछ छींकें अशुभ होती हैं और कुछ छींकें शुभ भी होती हैं, इतनी शुभ होती हैं कि कार्य में बहुत ज़्यादा विघ्न हो फिर भी वो कार्य पूर्ण हो जाता है। आज का विषय इसी पे है कि छींक अगर आ जाए तो क्या करना चाहिए। सबसे पहले अगर आपके मन में शंका है कि छींक हो गई, अब हमारा कार्य नहीं बनेगा, तो दो मिनट के लिए कार्य को रोक दें। दो मिनट के बाद एक गिलास पानी पी के कार्य को प्रारंभ करें। निश्चित रूप से आपका कार्य पूर्ण होगा, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। अगर आप किसी कार्य के लिए अपने स्थान से जो निकले हैं और इसी समय सामने से छींक हो जाती है, तो अगर सामने से छींक हो जाती है तो मान कर ये मान लेना यह कार्य बहुत अच्छी तरह से संपन्न होने वाला नहीं है। लेकिन अगर बार-बार छींक हो, एक बार छींक होने पे ही अशुभ होता है, अगर दो तीन बार रिपीट हो जाए तो वह शुभ संकेत है। अर्थात एक बार छींक का ही दोष है, दोबारा छींक आने पे वह शुभ संकेत में आ जाता है। शकुन शास्त्र के अनुसार यदि किसी काम पे जाते समय पीछे से छींक आए तो बहुत शुभ माना जाता है और निश्चित रूप से वो कार्य पूर्ण होता है। नंबर तीन, पीछे से छींक की तरह बाईं ओर से अगर छींक आए तो निश्चित रूप से उस कार्य में शुभता प्रदान होगी और हर प्रकार से वो कार्य शुभ होगा जिस कार्य के लिए आप जा रहे हैं, बाईं तरफ से अगर छींक आती है तो। इसी प्रकार से नंबर चार, कोई अगर वस्तु आप ले रहे हैं, खरीदारी कर रहे हैं, वहां पे अगर कहीं आगे पीछे दाएं बाएं से छींक आ जाए तो निश्चित रूप से समझ लेना कि वह वस्तु जो खरीद रहे हैं वो आपके लिए सौभाग्यता सूचक है। नंबर पांच पे आते हैं, किसी रिश्तेदार के जाते समय आपकी बाईं ओर से छींक आ जाए तो इसे अशुभ माना जाना चाहिए। आपके घर से कोई रिश्तेदार जा रहा हो और उसके बाईं तरफ से कोई एक छींक करे तो निश्चित रूप से कोई अनहोनी घटना घटने वाली है, ऐसा हम मान सकते हैं। जो नंबर छः, व्यापार के आरंभ करने के पहले छींक का आना व्यापार की सफलता का लक्षण है। अगर व्यापार हम जो है निश्चित रूप से प्रारंभ कर रहे हैं, अभी पूजा प्रारंभ नहीं हुई, छींक आ गई तो समझ लेना कि यह व्यापार आपके जीविकोपार्जन के लिए बहुत अच्छा साबित होने वाला है। भोजन के पहले अगर छींक सुनाई दे तब भी अशुभ माना जाता है, निश्चित रूप से स्वास्थ्य खराब होने वाला है, ऐसा आप मान सकते हैं, ऐसा लक्षण है। सोने के पहले या जागने के बाद अगर छींक की आवाज भी सुनाई देती है ना, तो निश्चित रूप से अशुभ माना जाता है और इसका प्रभाव आपके ऊपर ही नहीं आपके परिवार के ऊपर भी पड़ सकता है या निश्चित रूप से इसका दुष्परिणाम आपके जीवन में आ सकता है। नंबर नौ, बीमार आदमी की अगर औषधि लेने मेडिकल स्टोर पे गए हैं और अपना पेपर दिए औषधि वाला, औषधि आपके हाथ में आई नहीं है और उसी समय छींक आ जाती है या हाथ में आ गई है, छींक आ जाती है, तो निश्चित मान के चलना कि बीमार व्यक्ति के जीवन से बीमारी से मुक्ति मिलने वाली है। नंबर दस, किसी भी धार्मिक अनुष्ठान आदि आरंभ करने के, के उस समय जब आप धार्मिक प्रोग्राम, यज्ञ, अनुष्ठान, पूजा पाठ, गृह प्रवेश आदि संपन्न कर रहे हैं, उस समय छींक हो जाए तो उसे अशुभ नहीं माना जाना चाहिए। यह छींक आपके जीवन में खुशहाली लाएगी। तो आपको जानकारी दे दूं, हर छींक आपके लिए अशुभ नहीं है। पीठ के पीछे तथा बाएं से आने वाली छींक आपके लिए सौभाग्यता लेके आती है, लेकिन सन्मुख दाहिने के छींक कभी-कभी आपके लिए अशुभ निश्चित रूप से हो जाती है। मित्रों, यह वीडियो छींक से संबंधित वीडियो आप लोग शेयर करें, क्योंकि लोगों में भ्रांति है। यह भ्रांति दूर होनी चाहिए कि छींक छींक से अशुभ परिणाम होता है, छींक से शुभ परिणाम भी हो सकता है। यह जानकारी सबको प्राप्त होनी चाहिए। तो दायित्व तो आपका है कि आप इसे शेयर करेंगे, निश्चित रूप से आप इस वीडियो को सब तक पहुंचाएंगे। निश्चित रूप से ये नया साल आप लोगों के जीवन में समृद्धि कारक हो। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को, नमस्कार।